नमस्कार दोस्तों, JAI BHIM movie आपने शायद देखा होगा, अगर नहीं देखे हो तो 100% जाके देख लीजिए। ये मत सोचिएगा कि मैं पढ़ाई करने के जगह आपको मूवी देखने के लिए बोल रहा हूँ। ये मूवी एक पढ़ाई है दोस्तों। इस मूवी में ट्राइबल कम्युनिटीज़ के अगेंस्ट जो टॉर्चर हुआ था उसके बारे में दिखाया है। बेसिकली तमिलनाडु बेस्ड एक स्टोरी है। तो इस मूवी के अगेंस्ट एक फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट रजिस्टर हुआ था। अब Madras High Court ने उस FIR को कैंसिल किया है, बेसिकली क्वाश किया है। तो क्या था वो FIR और ये मूवी में से क्या दिखाया जिसे एक FIR रजिस्टर हुआ मूवी के अगेंस्ट, वो हम डिस्कस करेंगे। शुरुआत करते हैं दोस्तों। देखिए, FIR रजिस्टर हुआ था इस मूवी का हीरो सूर्या के अगेंस्ट और डायरेक्टर टीजे ज्ञानवेल के against at Velachery police station in Chennai. FIR ने यह क्लेम किया कि वनियार कम्युनिटी का फीलिंग्स को हर्ट किया है जय भीम। तो इस मूवी में इतना कंट्रोवर्शियल क्या था, ये समझने के लिए सबसे पहले तो आपको मूवी देखना होगा। कोई बात नहीं, अगर आपने मूवी नहीं देखे हो, मैं आपको मूवी का प्लॉट बता देता हूँ। इसके बाद बताऊंगा इस मूवी में ऐसा क्या कंट्रोवर्शियल सीन था। तमिलनाडु में एक ट्राइबल कम्युनिटी है इरुलर। ध्यान दीजिएगा, इरुलर कम्युनिटी केवल तमिलनाडु में नहीं, केरला एंड कर्नाटका में भी है। एक शेड्यूल्ड ट्राइब है। आज के हिसाब से इनके पॉपुलेशन करीब 2 लाख है। ये इरुला करके एक लैंग्वेज बोलते हैं जो द्रविडियन फैमिली से बिलोंग करता है। तो ये मूवी का प्लॉट जो है वो तमिलनाडु से बिलोंग करता है। तो होता यह है दोस्तों, एक दिन पुलिस इरुला कम्युनिटी के एक बंदे को अरेस्ट करता है। उस बंदे के ऊपर चोरी का इल्जाम था। एक्चुअली उस बंदे ने कोई गलती नहीं किया था, फिर भी पुलिस उन्हें अरेस्ट करता है क्योंकि उनके ऊपर शक था पूरे परिवार वालों को। अब पुलिस सच बुलवाने के लिए उस बंदे को बुरी तरह पीटता है और वो बंदे का डेथ हो जाता है पुलिस स्टेशन में। तो उस बंदे का डेथ के बारे में उसकी वाइफ को पता नहीं चलता है। तो अगले दिन वाइफ जो है पुलिस स्टेशन पहुंच जाती है, पर पुलिस उसे अंदर आने नहीं देती है। तो बाद में ये जो औरत है वो एक एडवोकेट के पास पहुंचता है और वो एडवोकेट का नाम है चंद्रू। चंद्रू एक्चुअली एक रियल लाइफ कैरेक्टर है दोस्तों। Madras High Court के एक सीनियर एडवोकेट थे, बाद में Madras High Court जज भी बने थे। आज से जज चंद्रू साहब 96,000 केसेस डिस्पोज किए थे अपने टाइम पर। तो इतना फेमस एक सीनियर एडवोकेट एंड जज चंद्रू का रियल स्टोरी है ये। तो एक्चुअली ये जो लेडी है वो पहुंच जाती है चंद्रू साहब के पास। तो चंद्रू साहब उनका केस एक्सेप्ट करता है और उनके लिए अपीयर होता है। तो बेसिकली इस मूवी में एक तो एडवोकेट चंद्रू का फाइट फॉर जस्टिस के बारे में दिखाता है, साथ साथ में custodial torture and caste discrimination faced by the tribal community के बारे में दिखाता है। मैं तो आपको 100% सजेस्ट करूंगा दोस्तों, ये मूवी आपको देखना चाहिए। As a UPSC aspirant, as an Indian citizen आपको ये मूवी देखना चाहिए। सच बताऊं दोस्तों, ये मूवी देखने के बाद मुझे रोना आ गया था, सही में माइंड डिस्टर्ब हो गया था कम से कम 4-5 घंटे तक। मैं सोचने लगा कि आज भी हमारे देश में जो ब्रूटल कास्ट डिस्क्रिमिनेशन होता है, डायरेक्टली या इनडायरेक्टली, स्पेसिफिकली जो ट्राइबल कम्युनिटीज के अगेंस्ट जो होते हैं, तो वो सबके बारे में इतना क्लियरली एकदम प्योर तरीके से दिखाया ना इस मूवी में, मानना पड़ेगा। मैंने हर्षित सर को भी सजेस्ट किया था, पता नहीं उन्होंने देखा या नहीं देखा, जो भी है। अब हम ये डिस्कस करेंगे दोस्तों इस मूवी के अंदर क्या-क्या कंट्रोवर्शियल सीन्स था जिसकी वजह से FIR फाइल हुआ था। देखिए, the petitioner alleged that Jai Bhim was made with an ulterior motive to instigate communal violence between communities and spark Vanniyar phobia. अब ये वानियार फोबिया क्या है? तमिलनाडु में एक कम्युनिटी है दोस्तों, वानियार कम्युनिटी। अब प्रॉब्लम ये हुआ दोस्तों, मैंने आपको बोला उस मूवी में इरुला कम्युनिटी के जो बंदा है उन्हें पुलिस स्टेशन में जान से मारता है। अब पुलिस स्टेशन में उनका मर्डर के पीछे एक सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस रहता है और वो सब इंस्पेक्टर को ऑफ पुलिस का नाम रहता है गुरुमूर्ति। ठीक है, एक्चुअली वानियार कम्युनिटी का एक टॉप लीडर है गुरुमूर्ति, तो सेम नाम हो गया। तो वानियार कम्युनिटी के लोगों को लगा ये वानियार कम्युनिटी को ही टारगेट कर रहे हैं। वैसे सब इंस्पेक्टर का रोल तो अच्छा रोल नहीं था, वो तो एक ब्रूटल पुलिस ऑफिसर था। तो इस तरह वानियार कम्युनिटी को हर्ट किया करके कंप्लेंट आ गया। ये देखिए दोस्तों, ये है वो एक्टर जिन्होंने JAI BHIM movie में सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस का रोल किया है। अब ये मूवी का एक सीन है, एक सीन में इनके पीछे एक कैलेंडर टांगा हुआ है। अब इस कैलेंडर में एक सिंबल आपको दिख रहा होगा, ये सिंबल है अग्निकुंडम का। अग्निकुंडम बेसिकली वानियार संगम का सिंबल है। तो इससे वानियार कम्युनिटी के लोगों को ये तय हो गया कि ये जो मूवी में सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस को दिखाया है ये 100% वानियार कम्युनिटी से बिलोंग करते हैं और इस पुलिस ऑफिसर का रोल इतना अच्छा रोल भी नहीं है। तो JAI BHIM के producer, director, actor Vanniyar community के सेंटिमेंट्स को हर्ट करने के लिए इसी तरह इस सब इंस्पेक्टर ऑफ पुलिस को ऐसे वानियार कम्युनिटी मेंबर दिखा के उनका बेइज्जती किया करके उनका कंप्लेंट आया। नाउ वानियार कम्युनिटी के बारे में कुछ basic details. Vanniyar one of the largest and most consolidated backward community है तमिलनाडु में। तमिलनाडु के नॉर्थन पार्ट में आपको सबसे ज्यादा देखने को मिलेगा। वैसे तमिलनाडु के 28% पॉपुलेशन एंड नेबरिंग पुदुचेरी जो यूनियन टेरिटरी है उधर के 65% पॉपुलेशन वानियकुला क्षत्रिय कास्ट से बिलोंग करते हैं। वैसे वानियकुला क्षत्रिय कम्युनिटी में कई सारे और सब कास्ट है दोस्तों, जैसे कि वानियार, वानिया, वानिया गौंडर, गौंडर, पड़ेची, पल्ली, अग्निकुल क्षत्रिय एक्सेट्रा। वैसे मिड नाइनटीन एटीज़ में इन्होंने स्टेट वाइड एजिटेशंस ऑर्गेनाइज किए थे कि उनको स्टेट एंड सेंट्रल सर्विसेज में एक्सक्लूसिव 20% रिजर्वेशन चाहिए। वैसे तमिलनाडु स्टेट गवर्नमेंट वानियार कम्युनिटी के लिए स्पेशल इंटरनल रिजर्वेशन प्रोवाइड किया था 10.5%। क्या होता है स्पेशल इंटरनल रिजर्वेशन? देखिए तमिलनाडु स्टेट में मोस्ट बैकवर्ड कम्युनिटीज के लिए 20% रिजर्वेशन दिया हुआ है। अब इस 20% में से 10.5% केवल वानियार कम्युनिटी को दे दिया।
अब ऑब्वियस सी बात है, दूसरे जो बैकवर्ड कम्युनिटीज है उन्हें तो अच्छा नहीं लगेगा, वो तो कंप्लेंट करेंगे। तो कंप्लेंट किया, केस पहुंच गया हाई कोर्ट ऑफ मद्रास में। तो हाई कोर्ट ऑफ मद्रास ने बोला इस तरह आप वानियार कम्युनिटी को 10.5% स्पेशल इंटरनल रिजर्वेशन दे नहीं सकते। तो स्टेट पहुंच गया सुप्रीम कोर्ट में। सुप्रीम कोर्ट ने भी Madras High Court का जजमेंट को अपहेल्ड किया। The bench referred to the Supreme Court ruling in Indira Sawhney case, which had stated that caste can be the starting point but not the sole basis for reservation. मतलब कास्ट के बेसिस पे आप रिजर्वेशन दे सकते हो अगर वो पर्टिकुलर कास्ट के लोग स्टेट सर्विसेज में एडिक्वेटली रिप्रेजेंटेड नहीं है। बिना कोई सर्वे का, बिना कोई स्टडी का ऐसे ही रिजर्वेशन देना पॉसिबल नहीं है। तो ये इंदिरा सोनी जजमेंट के थ्रू सुप्रीम कोर्ट ने एक बार बोला था। वैसे इंदिरा सोनी जजमेंट का मेजर पॉइंट ये नहीं था दोस्तों, सुप्रीम कोर्ट ने ये भी बोला था कि रिजर्वेशन जो है 50% से ज्यादा नहीं हो सकता। अगर 50% से ज्यादा आपको रिजर्वेशन देना है तो वो ओनली एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी सर्कमस्टेंसेस में ही देना है। ध्यान दीजिएगा, this is the famous ruling of Indira Sawhney case. वैसे मैं आपको बताऊं, इंडिया में कई सारे स्टेट्स में रिजर्वेशन जो है 50% क्रॉस किया है। फॉर एग्जाम्पल हरियाणा एंड बिहार में 60% कोटा है आफ्टर इंक्लूडिंग 10% ईडब्ल्यूएस कोटा। देखिए ईडब्ल्यूएस कोटा आजकल 10% दिया जा रहा है ना इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस के लिए, तो ये मिला के हरियाणा बिहार में 60% है। गुजरात में देखिए 59% है आफ्टर इंक्लूडिंग ईडब्ल्यूएस कोटा। केरला में भी ईडब्ल्यूएस कोटा के बाद 60% है। तमिलनाडु की बात करें तो 69% रिजर्वेशन है दोस्तों, including 18% scheduled caste, 1% scheduled tribe, 20% most backward castes, 30% reservation for other backward castes. And ये जो ओबीसी कोटा है इसमें सेपरेट इंटरनल रिजर्वेशन भी है, जैसे कि माइनॉरिटी कम्युनिटीज के लिए, इंक्लूडिंग ए 3.5% रिजर्वेशन फॉर मुस्लिम्स। मतलब ओबीसी कोटा के अंदर 3.5% का सेपरेट इंटरनल रिजर्वेशन दिया हुआ है मुस्लिम्स के लिए। तो सोचिए दोस्तों 69% रिजर्वेशन है तमिलनाडु में। अगला छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट में अभी के हिसाब से करीब 58% रिजर्वेशन है। पर देखिए दो तीन साल पहले छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट ओबीसी का रिजर्वेशन 27% तक हाई करने का एक डिसीजन लिया था। मतलब छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट का टोटल रिजर्वेशन होने वाला था 82%, पर अक्टूबर 2019 में हाईकोर्ट का एक डिवीजन बेंच ने रिजर्वेशन ऑर्डर को स्टे किया था। तो अभी के हिसाब से करीब 58% है। मध्य प्रदेश गवर्नमेंट 2019 में total quota in state government jobs को 73% तक रेज किया था, including 10% reservation for the economically weaker section.
from the upper castes, but the HC stayed this. देखिए मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़ जैसे गवर्नमेंट रिजर्वेशन को इंक्रीज करने की कोशिश किया था, पर रेस्पेक्टिव हाई कोर्ट्स ने उसे स्टे किया था। अगर हाई कोर्ट्स स्टे नहीं दिया होता तो छत्तीसगढ़ गवर्नमेंट में 82% रिजर्वेशन होता, मध्य प्रदेश में 73% रिजर्वेशन होता। ठीक है, नाउ झारखंड में देखिए दोस्तों, reservation to scheduled categories in Jharkhand is currently capped at 50%, besides 10% quota to the EWS। देखिए झारखंड में 50 प्लस 10 60% रिजर्वेशन है, पर देखिए उधर जो 50% रिजर्वेशन में किस तरह रिजर्वेशन दिया है, शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए 26% कोटा है, शेड्यूल्ड कास्ट्स के लिए 10% है एंड ओबीसी के लिए 14% है। ठीक है, मतलब शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए 26%, मुझे लगता है सबसे ज्यादा इधर ही दे रहा होगा शेड्यूल्ड ट्राइब्स के लिए। राजस्थान में देखिए including 5% reservation for most backward classes and 10% for economic economically weaker sections, total reservation is 64%. तो राजस्थान में 64% है। State government has tried thrice to give 5% reservation to Gujjar. देखिए राजस्थान के गुज्जर कम्युनिटी को 5% रिजर्वेशन देने के लिए स्टेट गवर्नमेंट ट्राई किया था, पर राजस्थान हाईकोर्ट बार बार उस लेजिस्लेशन को स्ट्रक डाउन किया है। It ruled that quota had not only exceeded 50% limit but was also not supported by the quantifiable data. The matter is being heard in the court. देखिए एक तो राजस्थान हाईकोर्ट ने बोला 50% का लिमिट क्रॉस हो रहा है, इसके बाद क्वांटिफाइबल डाटा से सपोर्ट नहीं है, मतलब कोई प्रॉपर डाटा नहीं है गुज्जर को रिजर्वेशन प्रोवाइड करने के लिए। जो भी है अभी के हिसाब से गुज्जर कम्युनिटी के लिए सेपरेट रिजर्वेशन नहीं है राजस्थान में। महाराष्ट्र की बात करें, Following the 2001 State Reservation Act, the total reservation in Maharashtra 52% है, like 12% education and 13% jobs reservation है मराठा कोटा के अंडर। टोटल रिजर्वेशन महाराष्ट्र में 64 टू 65% है। देखिए मराठास के लिए रिजर्वेशन होना चाहिए करके काफी एजिटेशन हुआ था महाराष्ट्र में, ये बात आपको पता होगा। बस आप यही समझ लीजिएगा अभी के हिसाब से महाराष्ट्र में जो टोटल रिजर्वेशन है वो 62% है, इंक्लूडिंग 10% फॉर इकोनॉमिकली वीकर सेक्शंस। तो दोस्तों दैट्स इट। अब रिजर्वेशन पॉलिसीज के बारे में मैं ज्यादा कमेंट नहीं करना चाहता हूं, आप सबको पता ही है। तो आई होप आपको वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा होगा। Thank you for watching, bye bye, have a nice day.